भूतियापुर में भूतिया tuni chidiya की आत्मा रोज ठेले पर मटका मैगी बेचा करती थी।
tuni, जब से मैंने तुम्हारी मटका मैगी खाना शुरू की है तब से तो मैं घर पर खाना ही नहीं खाता। सच में तुम्हारी मटका मैगी का जवाब नहीं है।
हाँ tuni, तुम बहुत ही टेस्टी मटका मैगी बनाती हो।
इस तरह सभी पक्षियों की आत्मा भूतिया tuni chidiya की आत्मा की मैगी की तारीफ किया करते थे। फिर एक दिन tuni को पता चलता है कि पक्षियों को मैगी खाने का बड़ा शौक है। उसे ये सुनकर लालच आ जाता है। फिर अगले दिन भूतिया tuni chidiya की आत्मा अपना रूप बदलकर पक्षियों के जंगल में पहुंच जाती है।
ये जगह बढ़िया है, अब मैं यहाँ पर अपनी मटका मैगी बेचूंगी। मटका मैगी ले लो, टेस्टी मसालेदार मटका मैगी ले लो, एक बार खाओगे तो बार बार आओगे।
पक्षियों की नजर उसकी मटका मैगी पर पड़ती है। फिर वो सभी उससे मटका मैगी खरीद कर खाने लगते हैं।
तुम्हारी मैगी तो बहुत टेस्टी है, अब से मैं रोज तुम्हारे पास मैगी खाने आऊंगा।
सच में तुम्हारी मटका मैगी का जवाब नहीं। चलो मुझे 2 प्लेट मटका मैगी और दे दो।
इस तरह मैगी बेचकर उस दिन भूतिया tuni chidiya की आत्मा बहुत सारे पैसे इकट्ठा कर लेती है।
अरे वाह, एक ही दिन में मेरी इतनी सारी कमाई हो गई। भूतियापुर में तो इतने पैसे कमाने के लिए मुझे एक महीने का इंतजार करना पड़ता था। अब से मैं रोज यहाँ आकर मैगी बेचूंगी।
फिर अगले दिन से भूतिया tuni chidiya की आत्मा रोज अपना रूप बदलकर पक्षियों को मटका मैगी बेचना शुरू कर देती है। दूसरी तरफ ज्यादा कमाने से वो अपने घर में महंगी चीजें खरीद कर लाने लगती है।
क्या बात है tuni, आजकल तू बहुत महंगी महंगी चीजें खरीद कर ला रही है। लगता है तू बहुत सारे पैसे कमा रही है।
तूने सही कहा, लेकिन ये पैसे मैं पक्षियों को मैगी बेचकर कमा रही हूँ। मैं रोज रूप बदलकर जंगल में पक्षियों के बीच मैगी बेचने जाती हूँ।
ये सुनते ही tuni के दोस्त बिल्कुल हैरान हो जाते हैं।
अरे तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? तुझे लालच में पड़कर इस तरह गलत काम नहीं करना चाहिए। अगर किसी दिन पक्षियों को तेरी असलियत पता चल गई तो सोच तेरा क्या हाल होगा।
अरे मैं किसी पक्षी से नहीं डरती, भला किसी पक्षी में इतनी हिम्मत कहाँ जो हम भूतिया चिड़िया की आत्मा का सामना कर सके।
देख, हमारा काम था तुझे समझाना, आगे तेरी मर्जी।
इतना कहकर वो वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन भूतिया tuni chidiya की आत्मा पर उसकी बातों का कोई भी असर नहीं होता और वो जंगल में पक्षियों को मैगी बेचना जारी रखती है। इसी तरह एक दिन वो मटका मैगी बेच रही थी, तभी एक तांत्रिक की नजर उस पर पड़ती है। tuni को देखते ही तांत्रिक को उसकी असलियत का पता चल जाता है।
ये तो एक भूतिया चिड़िया की आत्मा है। ये अपना रूप बदलकर यहाँ मटका मैगी बेच रही है। अब मैं इसको पकड़कर अपने साथ ले जाऊंगा।
ये कहकर वो मंत्र पढ़ने लगता है, जिससे वो अपने असली रूप में आ जाती है। उसे देखकर सभी पक्षी डर जाते हैं।
अरे ये मैगी वाली तो भूतिया चिड़िया की आत्मा निकली, इसका मतलब ये इतने दिनों से हमें धोखा दे रही थी। बाबा आप इसे मार दीजिए।
तुम सब चिंता मत करो, अब ये भूतिया चिड़िया की आत्मा किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। मैं पकड़कर इसे अपने साथ ले जा रहा हूँ।
उसके बाद तांत्रिक मंत्र पढ़कर भूतिया चिड़िया की आत्मा को एक बोतल के अंदर कैद कर लेता है।
देखो, मैंने आज तक कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, दया करके मुझे छोड़ दो।
लेकिन तांत्रिक बाबा उसको अपनी गुफा में ले जाता है।
अब मैं तुझे मारकर अपनी काली विद्या के लिए इस्तेमाल करूंगा।
ये सुनकर भूतिया tuni chidiya की आत्मा डर से रोने लगती है, लेकिन तभी अचानक वहाँ टुन्नू चिड़िया की आत्मा और सुंदरी कौवी की आत्मा आ जाती है।
तुझे डरने की कोई जरूरत नहीं है tuni, हम तुझे बचाने आ गए।
ये कहकर वो दोनों अपनी शक्तियों से तांत्रिक बाबा पर हमला करके उसे मार देते हैं और भूतिया tuni chidiya की आत्मा को आजाद कर देते हैं।
तुझे समझाया था ना कि लालच में पड़कर कोई गलत काम मत करना। अगर आज हम दोनों सही वक्त पर नहीं आते तो तुझे तांत्रिक जान से मार देता।
तुमने सही कहा, आज मुझे मेरा सबक मिल गया है। अब मैं जिंदगी में कभी लालच नहीं करूंगी।
उस दिन के बाद से भूतिया tuni chidiya की आत्मा लालच करना छोड़ देती है और भूतियापुर में मटका मैगी बेचकर खुशी खुशी रहने लगती है। रामपुर जंगल में एक खाली खंडर जैसा घर था। पक्षियों का मानना था कि वहाँ दो भूतिया चिड़िया का बसेरा है, जो हर रात अपना रूप बदलकर पक्षियों को मारने के लिए बाहर निकलती है। इसलिए शाम होते ही कोई भी पक्षी वहाँ से नहीं गुजरता था। एक दिन भूतिया tuni chidiya और टुनटुनी चिड़िया की आत्मा आपस में बातें कर रही थी।
टुनटुनी, भूख के मारे मेरे पेट में खलबली मच रही है, तू यहाँ क्यों खड़ी है? जल्दी से शिकार पकड़ कर ला ताकि हम दोनों भी पेट पूजा कर सकें। ठीक है, अब रोना धोना बंद करो, मैं शिकार करके ले आऊंगी।
ये कहकर भूतिया टुनटुनी चिड़िया की आत्मा बाहर निकलकर देखती है। तभी टुन्नू चिड़ा वहाँ से गुजर रहा होता है, जिसे देखकर वो कहती है,
शिकार सामने से चलकर मेरे पास आ रहा है। चल टुनटुनी, जल्दी से खूबसूरत चिड़िया के रूप में ढल जा।
इतना कहकर भूतिया टुनटुनी चिड़िया एक खूबसूरत चिड़िया में बदल जाती है। उसके खूबसूरत रूप को देखकर टुन्नू चिड़ा उसके पास आता है।
हे ब्यूटीफुल चिड़िया, कौन हो तुम?
लगता है इस जंगल में नए आए हो तुम।
हाँ, मैं वो एक शादी अटेंड करने आया हूँ, पर सोचा नहीं था इस इतनी खूबसूरत बला से टकरा जाऊंगा।
अब पूरी रात यहीं खड़े होकर बातों में वक्त जाया करने की क्या जरूरत है? ये मेरा घर है, अंदर चलो।
भूतिया चिड़िया की आत्मा के बिछाए जाल के कारण टुन्नू को खंडर घर एक आलीशान घर में नजर आने लगता है और वो उसके साथ घर के अंदर चला जाता है। तभी अचानक से दरवाजा भी बंद हो जाता है और भूतिया टुनटुनी चिड़िया की आत्मा अपने असली रूप में आ जाती है।
ले आई मैं शिकार जल्दी से, इसको खाकर मुझे भी परोसो tuni chidiya. आखिरी बार भगवान को याद कर ले, क्योंकि अब तो तू हमारे पेट में जाने वाला है। चलो मैं ही शुरुआत कर देती हूँ।
भूतिया चिड़िया की आत्मा, मुझे जाने दो, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा। अभी तो मैंने ठीक से दुनिया भी नहीं देखी।
टुन्नू अपनी जान बचाने के लिए खूब गिड़गिड़ाता है, पर दोनों भूतिया चिड़िया की आत्मा उसे मारकर खा जाती है। ऐसे ही वो दोनों रोज जाल बिछाकर पक्षियों को मारती हैं। एक रात उस जंगल का पक्षी बंटी कबूतर साइकिल पर सवार होकर उसी भूतिया घर के आगे से गुजरता हुआ बोलता है,
आलतू जलाल तू, आई बला को टाल तू, टेंशन वेंशन छोड़ के बच्चा हो जा तू भी फालतू।
तभी भूतिया tuni chidiya की आत्मा और टुनटुनी की आत्मा वहाँ पर आ जाती है और उसके सामने गोल गोल घूमने लगती है।
ए tun tuni, चल मारने से पहले नाच गाना हो जाए, इसका थोड़ा मनोरंजन भी कर देते हैं। My name is Tuni, Tuni की जवानी, खत्म हुई तेरी कहानी। <laughs> बस इतना बहुत है, ज्यादा ताल से ताल मत मिला।
अरे कितना अच्छा नाच गाना करती हो तुम दोनों, मुझे यहाँ से जाना है।
चल चुप हो, हमारे नाच गाने की तारीफ करके ये यहाँ से दुम दबाकर भागना चाहता है। हमसे होशियारी अब तुझे पड़ेगी भारी, अब तो हम तुझे मार देंगे।
ये कहकर वो दोनों उसे मार देती है। देखते ही देखते पूरे जंगल में बुरी तरह से खौफ छा जाता है। तभी एक दिन जंगल वाले वहाँ के सरपंच से कहते हैं,
सरपंच जी, आखिर भूतिया चिड़िया की आत्मा जंगल वालों को क्यों मार रही है? आप इस जंगल के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति हैं, इतने बरसों से आप यहीं रह रहे हैं, आखिर क्या कहानी है इस खंडहर वाली भूतिया चिड़िया की?
ये कोई कहानी नहीं बल्कि सच्ची घटना है। मेरे ही किए की सजा जंगल वालों को अपनी जिंदगी से हाथ धोकर चुकानी पड़ रही है। कई सालों पहले की बात है, टुनटुनी और tuni chidiya के माँ बाप मर गए थे। tuni अनपढ़ थी पर वो अच्छा गाना नाचना जानती थी। वो शादी ब्याह में नाचकर अपनी बहन का पालन पोषण कर लेती थी। धीरे धीरे टुनटुनी भी नाच गाने में उसका साथ देने लगी। पर मेरे पास जंगल के कुछ पक्षी आए और मुझसे कहने लगे, सरपंच जी, आपको कुछ अता पता भी है कि जंगल में क्या चल रहा है? पहले तो सिर्फ वो tuni ही थिरकती थी, पर अब उसकी बहन भी उसी के नक्शे कदमों पर चल रही है। इससे पहले कि हमारी थू थू हो, कुछ कीजिए। बस चलो, आज मैं उनका अंतिम फैसला करूंगा।
सरपंच जंगल वालों के साथ tuni chidiya के घर का दरवाजा खटखटाता है।
मैंने तुम दोनों बहनों को पहले भी चेतावनी दी थी, पर अगर अब भी तुमने ये नाच गाना नहीं छोड़ा तो अंजाम बुरा होगा।
सरपंच जी, ये नाच गाना करके ही हम अपना पेट पालते हैं। मैं अपना फैसला पहले ही बता चुकी हूँ।
तो फिर ठीक है, जंगल वालों, इन दोनों बहनों को इनके घर के साथ आग लगा दो, यही इनका अंजाम है।
इतना कहकर वो tuni chidiya और टुनटुनी चिड़िया को बांधकर उसके घर में आग लगा देता है, जिससे उन दोनों की जलकर उसी घर में मौत हो जाती है और वो दोनों भूतिया चिड़िया की आत्मा बन जाती है। कड़कनाथ सेठ की ये सब बातें सुनकर जंगल के पक्षी बहुत दुखी हो जाते हैं। तभी भूतिया tuni chidiya की आत्मा और टुनटुनी वहां पर आ जाते हैं और कड़कनाथ सेठ को मारने लगते हैं।
<laughs> कड़कनाथ सेठ, आखिरकार तू हमें मिल ही गया। अब तुझे मारकर हम अपनी मौत का बदला लेंगे।
tuni, अगर मुझे मारने से इस गांव की पक्षियों की जान बचती है तो तुम मुझे मार दो और अपना बदला पूरा कर लो।
ये सुनकर भूतिया tuni chidiya की आत्मा कड़कनाथ सेठ को मार देती है और अपना बदला लेकर अपनी बहन टुनटुनी के साथ वहां से गायब हो जाती है।